आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप एयरटेल सिम की छह महीने की Call History निकाल सकते हैं, कब कब जो है किस नंबर पर कितनी बात हुई है, सब कुछ जो है आपको पीडीएफ के रूप में मिल जाएगा और यहाँ से जो है आप आसानी से देख पाएंगे। तो चलिए जान लेते हैं। इसके लिए आपको अपने Airtel Number से एक मैसेज भेजना पड़ेगा। इसलिए आपको मैसेज भेजना है तो आप जैसे भी अपना मैसेज भेजते हैं तो यहाँ पे देखिए प्लस पे क्लिक कर देते हैं। इसके लिए आपको जो मैसेज भेजना है वो यहाँ पर आपको भेजना है 121 नंबर पर। इस पर आपको मैसेज भेजना है। तो यहाँ पर मैंने 121 नंबर डाल दिया है और यहाँ से हम वो सिम सिलेक्ट कर लेंगे एयरटेल की। तो यहाँ से हमने एयरटेल सिम को सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद जो है अब दोस्तों 121 पे आपको मैसेज क्या करना है, मैसेज लिखना है ई प्री बिल। इतना यहाँ पर जैसे मैंने लिख दिया है, जैसे कि आप देख सकते हैं ई प्री बिल कैपिटल में आपको लिखना है। उसके बाद आपको स्पेस दे देना है। अब यहाँ पर आप किस मंथ का निकालना चाहते हैं, जनवरी, फरवरी, एक एक महीने करके आप छह महीने का निकाल सकते हैं। एक बार में आने में दिक्कत होती है तो एक एक महीने करके आप निकालिए। तो यहाँ पर मैं मान के जनवरी का निकालने जा रहा हूँ। तो यहाँ पे तो यहाँ पर आपको जो है तीन लेटर लिख देना है जिस मंथ का आप निकालना चाहते हैं। जनवरी का आपको निकालना है तो जे ए एन लिख देना है। अगर जैसे फरवरी का निकालना है तो एफ ई बी लिख देना है। ऐसे ही जो है जिस मंथ का निकाल तीन लेटर आपको लिख देना है। तो यहाँ पे देखिए मैं जनवरी का निकालूंगा तो यहाँ पर मैंने जे ए एन लिख दिया। उसके बाद आपको स्पेस दे देना है। अब यहाँ पर आप email आईडी अपनी डाल देंगे, यानी कि जिस पे आप मंगाना चाहते हैं ये पूरा डिटेल। जैसे आप देख सकते हैं पहले मैंने लिख दिया ई प्री बिल, उसके बाद स्पेस दिया, फिर जनवरी का तीन जो है लेटर आपको लिख देना है, उसके बाद स्पेस देना है, email आईडी लिख देना है और सेंड कर देना है। तो यहाँ तक सेंड कर देते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने मैसेज सेंड किया, वैसे ही रिप्लाई में एक मैसेज भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जनवरी मंथ, और यहाँ पर आप देख सकते हैं send to your email address. तो जो बिल है ई बिल वो आपके email एड्रेस पर भेज दिया गया है। तो आपको वही email एड्रेस चेक करना है और यहाँ पर इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ई बिल और आपका मोबाइल नंबर रहेगा और यहाँ पे सेंड कर दिया गया आपका email आईडी और यहाँ पे पासवर्ड आपको मिलेगा। ये मैसेज कभी-कभी लेट भी आता है तो पासवर्ड यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने से भी पासवर्ड ये बना के ओपन कर सकते हैं, पीडीएफ जो रहेगा बिल। तो यहाँ पे मैं ईमेल ओपन कर लेता हूँ। तो अब आप देख सकते हैं हमने email आईडी अपनी ओपन की है और यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से आपको ये मेल आपको मिलेगा ई बिल नाम से, प्रीपेड बिल और मोबाइल नंबर, ऐसे ऐसे यहाँ पे मोबाइल नंबर रहेगा और इसको ओपन करना है। अब यहाँ पर लास्ट में जाएंगे तो ये देखिए पीडीएफ आपको मिल गया है, इसको आपको ओपन कर लेना है। अब आपके मोबाइल नंबर पर जो पासवर्ड जाएगा वो यहाँ पे आपको डाल देना है। अगर आपके मोबाइल नंबर पर पासवर्ड नहीं जाता है तब आपको क्या डालना है, तो पासवर्ड में आपको जिसके नाम पर आपकी जो सिम है एयरटेल की उसका जो है डेट ऑफ बर्थ की लास्ट की ईयर जो होती है, जैसे किसी का उन्नीस सौ पचानवे है तो सबसे पहले चार डिजिट आपको उसके ईयर के लिए लेना है। उसके बाद जिस मोबाइल नंबर का आप जो है डिटेल निकालना चाहते हैं उसका लास्ट का चार डिजिट, जैसे कि आप किसी का मोबाइल नंबर के जो भी लास्ट के चार डिजिट होंगे वो आपको ले लेने हैं। उसके बाद यहाँ पे डाल देना है और यहाँ पे डालने के बाद ओपन कर देना है। ये देखिए ओपन हो गया है। अब यहाँ पे सारी की सारी डिटेल आ गई है इस मंथ की पूरी, कब कब कितने देर कहाँ कहाँ बात हुई है वो सब कुछ यहाँ पर जो है आ चुका है, आप देख सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें और कोई अगर सवाल आपके मन में आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में बताएं। धन्यवाद।